हेलो मेरे दोस्तों, मैं हूं भाविन, CERTIFIED FINANCIAL PLANNER, और आप देख रहे हैं the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. Mutual funds में निवेश करना शुरू किया और बस उस दिन से आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव रिटर्न्स ही दे रहा है। इस सिचुएशन में कई लोग डर के अपने फंड्स बेच देते हैं और फिर जब कुछ महीनों बाद बाजार ऊपर जाता है तब लालच में आकर फिर से म्यूचुअल फंड्स खरीदना शुरू कर देते हैं और उनके पोर्टफोलियो का रिटर्न हमेशा नेगेटिव ही रहता है। अब ये वही लोग हैं जो अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से जाकर कहते हैं म्यूचुअल फंड्स में तो निवेश करना ही नहीं चाहिए और म्यूचुअल फंड्स में तो पैसे बनते ही नहीं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो से मैं शेयर करूंगा कुछ टिप्स जो गिरते बाजार में बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। टिप नंबर 1, कुछ महीनों में अमीर बनना चाहते हैं। राम ने अपनी बहन की शादी के लिए जो अगले साल है कुछ पैसे सेव किए थे। जब लास्ट ईयर मार्केट्स ने डबल डिजिट रिटर्न दिया तो राम ने सोचा कि ये पैसे फिलहाल म्यूचुअल फंड्स में डाल देता हूं और 2 सालों में ये बढ़ जाएंगे तो मजा आ जाएगा। लेकिन आज वो पैसे आधे हो चुके हैं और राम सोच रहा है पर्सनल लोन लेने की। So friends, equity investing long term के लिए होता है और वही पैसे निवेश करने चाहिए जिनकी जरूर एटलीस्ट 5 सालों तक नहीं पड़ने वाली हो और शॉर्ट टर्म में इक्विटी से ज्यादा रिटर्न की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। टिप नंबर 2, अपनी ऑनगोइंग SIP stop करना। कई लोग अपनी SIP stop कर देते हैं जो उन्होंने किसी गोल को हासिल करने के लिए शुरू की थी। म्यूचुअल फंड की SIP rupee cost averaging पे होती है जो आपके रिटर्न्स को लॉन्ग टर्म में एनहांस यानी बढ़ाती है। एक एग्जाम्पल दूं तो गोपाल ने 6 महीनों पहले SIP शुरू की थी 5000 रुपीस की, जब फंड का NAV था 142, तो उसे 5000 डिवाइड बाय 142 यानी 35.21 यूनिट्स मिले। दूसरे महीने में NAV थी 150, तो उसे 33.33 यूनिट्स मिले। थर्ड मंथ में NAV थी 130, फोर्थ मंथ में 128, फिफ्थ में 132 और सिक्स्थ में 140, तो उसे मिले 38.46, 39.06, 37.87, 35.71 यूनिट्स। अब इन 6 महीनों में उसे मिले टोटल 219.66 यूनिट्स और उसने निवेश किए 30,000 रुपए, तो उसकी एवरेज NAV हुई 30,000 डिवाइड बाय 219.66 जो है 36.61। सो गोपाल ने महंगे मार्केट में भी खरीदा और सस्ते मार्केट में भी खरीदा और मार्केट को टाइम करने की कोशिश नहीं की और अपने लॉसेस को रिड्यूस कर दिया। सो चाहे मार्केट ऊपर हो या नीचे, अपनी SIP को स्टॉप नहीं करना चाहिए। टिप नंबर 3, गोल्स को चेस कीजिए, रिटर्न्स नहीं। भावेश एक इंजीनियर है रिसेंटली वो एक क्यूट सी बच्ची का पिता बना है और उसने अपने CFP के साथ बैठकर बच्ची की हायर एजुकेशन, मैरिज और अपनी रिटायरमेंट का गोल सेट किया। अब बच्ची की एजुकेशन होगी कुछ 18 सालों बाद, मैरिज होगा 25 सालों बाद और रिटायरमेंट 30 सालों बाद। ये सारे लॉन्ग टर्म गोल्स है और भावेश को पता है कि शॉर्ट टर्म में मार्केट चढ़े या गिरे उसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला और उसे तो पैसों की जरूर कई सालों बाद पड़ने वाली है। सो वो तो खुश है कि उसे सस्ते दामों में भी SIP करके ज्यादा यूनिट्स खरीदने का मौका मिल रहा है और वो अपनी SIP CFP के दिए हुए प्लान के अनुसार कर रहा है बिना किसी टेंशन के। सो इन शॉर्ट, गोल्स को प्लान कीजिए और एक फाइनेंशियल पाथ फॉलो कीजिए। मार्केट्स को टाइम करने के चक्कर में wealth creation करना इम्पॉसिबल है। टिप नंबर 4, प्रोफेशनल की सलाह ना लेना। रवि एक डॉक्टर है और उसने अपने दोस्तों की सुनी और बिना सही नॉलेज के काफी सारा पैसा रिस्की mutual funds में लगा दिया। लेकिन wealth creation का सीक्रेट है सही asset allocation with right goal planning. अब रवि को घर खरीदना है और उसका पोर्टफोलियो नेगेटिव में है और मजबूरन उसे अपने mutual funds के यूनिट्स लॉस में निकालने पड़े। सो एसेट एलोकेशन सही होना उतना ही जरूरी है जितना कि गोल्स सेट करके फाइनेंशियल प्लान को फॉलो करना। टिप नंबर 5, पोर्टफोलियो के अच्छे फंड्स बेच देना शॉर्ट टर्म अंडर परफॉर्मेंस के कारण। जब बाजार गिरता है तब अच्छे से अच्छे फंड परफॉर्म नहीं करते, फिर चाहे उस फंड पे आपने कितना भी रिसर्च क्यों ना किया हो। अब ऐसे समय में ये समझना कि रिसर्च गलत है या कोई मिस्टेक हो गई है, ये सही नहीं होगा। अगर आपके पोर्टफोलियो में सिलेक्ट किया हुआ फंड 6 से 12 महीनों से ज्यादा अंडर परफॉर्म करता है तो प्रोफेशनल CFP की हेल्प लीजिए और समझिए कि क्या गलत हुआ है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से कुछ सीखने मिला। शेयर कीजिए ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे। सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए फाइनेंशियली फ्री होने के लिए और मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए जो मैं हर संडे अपलोड करता हूं, और अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो। And finally, thanks for watching.